नमस्कार दोस्तों, only PCS चैनल पर आपका स्वागत है। हम एक प्रोग्राम चला रहे हैं जिसमें कि हम डेली के न्यूज़पेपर्स की जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स होंगे, जिन पे कि मेंस के लिए जो ज़रूरी होंगे, उस पर हम डिस्कस कर रहे हैं। और ये हमारे डिस्कशन का तीसरा दिन है जिसमें कि हम INDIAN EXPRESS और The Hindu के न्यूज़ आर्टिकल्स को कंसीडर कर रहे हैं और उससे जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होगी आपको हम बताएंगे, उससे रिलेटेड जो भी मेंस का पॉइंट ऑफ व्यू रहेगा उस न्यूज़पेपर में उसके बारे में डिस्कस करेंगे, ताकि आपकी जो भी तैयारी हो मेंस के रिगार्डिंग वो बढ़िया होती रहे, दिन प्रतिदिन बेहतर होती रहे और आप अच्छे से अच्छे डेटास को अपने आंसर में इंक्लूड कर सकें। तो आज हमारा पहला न्यूज़पेपर है, सॉरी न्यूज़ आर्टिकल है, SC stays order striking down UP Madrasa law says high court misread act. तो ये इशू है बाईस अप्रैल दो, बाईस मार्च दो हज़ार चौबीस को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने एक डिसीज़न दिया था जिसमें कि उसने यूपी मदरसा लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल बताया था और बताया कि it is violative of article 14 as well as article 28 of Indian constitution. तो इसमें समझना ये होगा कि सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले को स्ट्राइक डाउन क्यों किया। तो सबसे बड़ी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा है कि हाई कोर्ट का ये जो फैसला है ये एक तरह से सही से आर्टिकल्स को, उसके मदरसा एक्ट को, उसमें जो भी प्रोविजन है सही से ना पढ़ने के कारण हुआ है। सुप्रीम कोर्ट का मानना है, पहली बात तो आपको ये बता दें कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने इसमें तर्क क्या दिया, उसमें बताया ही आपको कि आर्टिकल 14 और आर्टिकल 28 को वायलेट करता है, इसलिए यूपी मदरसा एक्ट 2004 को निरस्त किया जाता है। लेकिन इस मामले में तीन पीठ की जो न्यायालय की तीन पीठ की एक जो बेंच बैठी थी, सी सी जे आई उसमें थे D Y Chandrachud ji, J B Pardiwala और मनोज मिश्रा जस्टिस। इन्होंने उच्च न्यायालय के फैसले पर स्टे लगाया और ये कहा कि उच्च न्यायालय ने मदरसा एक्ट की गलत व्याख्या की, मदरसा बोर्ड के पास रेगुलेटरी पावर है, इसलिए उच्च न्यायालय का ये मानना कि एक्ट सेकुलरिज्म के खिलाफ है, ये उसकी सही व्याख्या नहीं करता, ठीक है। और इसमें मेन चीज़ उन्होंने एक चीज़ डिस्कस किया है, बोला है कि रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस और रिलीजियस स्टडी में अंतर होता है। तो अगर कोई रिलीजियस इंस्ट्रक्शन देता है और उस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को अगर राज्य सरकार या कोई भी सरकार में भी, वो केंद्र सरकार भी हो सकती है, अगर उसको वो पूरी तरह से पैसा भी दे रही है और उसको मेंटेन कर रही है, तो उसमें रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस देना ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल होगा। It is against the article 28 and it is also against article 14, क्योंकि हमको अधिकार है कि हम अपने हिसाब से, हमारा अगर कोई भी धर्म हो तो हम अपने हिसाब से अपनी शिक्षा जारी कर रख सकते हैं, ठीक है।
तो इसमें एक वाद है, एक पहले का केस है Aruna Aruna Roy versus Union of India. उसमें सुप्रीम कोर्ट ने सीधे सीधे यही बोला कि धार्मिक निर्देश और धर्म की शिक्षा में अंतर है। तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय में कि खंडपीठ खंडपीठ लखनऊ में जो ये फैसला आया उसमें ये बताया गया कि रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस देना कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ है, उसके प्रोविजंस के ख़िलाफ़ है। इसलिए इन्होंने बोला कि सत्रह लाख बच्चों और दस हज़ार जो टीचर है उसके, उनका कुछ रिलोकेशन किया जाए, उनको अलग अलग स्कूल्स में डाला जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको, इस पर इस आदेश पर स्टे लगा दिया गया, स्टे लगा दिया है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का ये भी मानना है कि अगर पीआईएल दायर करने वाला जो अगर याचिका करता है और अगर वो चाहता है कि क्वालिटी एजुकेशन पे बात हो, तो राज्य सरकार को, मदरसा बोर्ड को ये निर्देश देना चाहिए कि वो धर्म की शिक्षा के साथ अपना क्वालिटी एजुकेशन पे भी ज़्यादा ध्यान दें। क्योंकि हाई कोर्ट में जब इस फैसले के लिए जो पीआईएल दायर की गई थी तो उसमें ये बोला गया था कि मदरसा एक्ट के तहत मदरसों में जो पढ़ाई होती है तो जो आपके मॉडर्न स्टडीज़ के हैं सब्जेक्ट साइंस हो गए, मैथ्स हो गए, मैथ्स हो गई और सोशल साइंस हो गई, ठीक है, या और भी जो मॉडर्न स्टडीज़ के सब्जेक्ट है उनको ऑप्शनल के तौर पर रखा जाता है और जो इस्लामिक स्टडीज़ होती है उसको कंपलसरी सब्जेक्ट के तौर पर रखा जाता है। तो जो पीआईएल याचिका करता थे तो उन्होंने ये माना कि ये गलत है और ये जो है एक बेहतर शिक्षा जहाँ पे प्रोवाइड की जाती है वहाँ पे कम से कम मॉडर्न स्टडीज़ को कंपलसरी रखा जाना चाहिए, उनका पढ़ाई होना चाहिए। तो इन सब चीज़ों को लेकर हाई कोर्ट ने फैसला दिया था कि मदरसा एक्ट जो है वो वायलेशन करता है, एक तो फंडामेंटल राइट्स का आर्टिकल 14 का, साथ ही साथ धर्म से संबंधित जो भी प्रोविज़न है फंडामेंटल राइट्स के उनका भी वायलेशन करता है। ठीक है, स्पेशली आर्टिकल 28। आप इसको समझ ही चुके होंगे जो हमने इसमें डिस्कस किया है सारी चीज़ों को। ठीक है, तो मैं यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आर्टिकल 28 में क्या किया गया है। 28 में बोला गया है कि धार्मिक शिक्षा में उपस्थित होने से स्वतंत्रता मिलती है व्यक्ति को, ठीक है, बच्चे को। राजनीति से पूर्णतः पोषित किसी शिक्षण संस्थान में कोई शिक्षा न दी जाए। ठीक है, इसमें बोला गया आर्टिकल 28 में स्पेशली क्या बोला गया है आप पढ़ सकते हैं कि राज्य से मान्यता प्राप्त या राज्य निधि से सहायता पाने वाले शिक्षण संस्थान में उपस्थित होने वाले किसी व्यक्ति को अपनी सहमति के बिना संस्थान में दी जाने वाली धार्मिक शिक्षा या उपासना में भाग लेने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। ये सीधे सीधे आर्टिकल 28 में लिखा गया है। और इस रिगार्डिंग इसमें एक तो पहले आप ये जान लें कि अवयस्क अगर कोई माइनर है बच्चा है तो अगर उसके जो गार्जियन है, संरक्षक हैं, वो जैसा चाहेंगे उस हिसाब से होगा। अगर वो चाहते हैं कि धर्म की शिक्षा उसको ना दी जाए, धार्मिक उपदेश या निर्देश ना दिए जाए, तो ऐसा इंस्टीट्यूशन जबरन नहीं कर पाएगा। ठीक है, आर्टिकल 28 में सीधे सीधे बोला गया है कि चार शैक्षणिक संस्थाएं हैं, उनको डिफ्रेंशिएट किया गया है। ठीक है, ये डिफ्रेंशिएशन इसलिए है कि ये बताता है कि किन संस्थाओं में, शैक्षणिक संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है, धार्मिक निर्देश, रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस दिए जा सकते हैं और किन में नहीं दिए जा सकते हैं।
तो इनमें ये चार तरह की संस्थाएँ पहली तो है कि जिसका पूरी तरह रखरखाव राज्य करता है, ठीक है, which is totally maintained by state. पहला तो ये है, पहला इंस्टीट्यूशंस ऐसे होते हैं और इन इंस्टीट्यूशंस में आप धार्मिक निर्देश नहीं दे सकते। यहाँ पे ऐसे इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशंस में विच आर टोटली और होली मेंटेन्ड बाय स्टेट, आप उनमें धार्मिक निर्देश नहीं दे सकते हैं। दूसरा इंस्टीट्यूशन कैसा होता है? दूसरा इंस्टीट्यूशन होता है जिसमें कि एडमिनिस्ट्रेशन या प्रशासन स्टेट द्वारा किया जाता है या राज्य द्वारा किया जाता है, या राज्य या स्टेट का मतलब सेंटर या स्टेट आप कुछ भी मान सकते हैं, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव जो हमारी बॉडी है उसको लेकर ये बोला गया है कि जो राज्य है वो प्रशासन करता हो जिस ऐसे इंस्टीट्यूशन का, और उसकी स्थापना किसी इंडोमेंट या विन्यास या फिर ट्रस्ट के तहत हुई हो। अगर किसी भी इंस्टीट्यूशंस की की स्थापना किसी ट्रस्ट के थ्रू हुई हो, किसी दान के थ्रू हुई हो और उसका प्रशासन राज्य द्वारा किया जा रहा हो, स्टेट द्वारा किया जा रहा हो, तो उसमें अनुमति होती है रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस देने की। इस बात को बहुत ही अच्छे से समझ लीजिएगा कि अगर राज्य एडमिनिस्टर करता हो किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को, बट उसकी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो किसी ट्रस्ट के थ्रू हुई हो, ठीक है, तो उसमें अनुमति होती है, इजाज़त होती है ताकि वो इंस्टीट्यूट रिलीजियस इंस्ट्रक्शन दे सके, ठीक है। तीसरा होता है जिसको कि एड मिलता है, वित्तीय सहायता मिलती है राज्य द्वारा, ठीक है। और चौथा है धार्मिक निर्देश, सॉरी चौथा होता है सॉरी हाँ चौथा मान लीजिए कि राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान। एक तो रिकॉग्नाइज्ड हो गया और एक हो गया जिसको कि एड मिलता है, यानी कि वित्तीय सहायता मिलती है। तो दोनों एक श्रेणी में आएंगे और दोनों में वॉलेंटरी होता है, ठीक है। दोनों में रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस वो दे भी सकते हैं और ना भी दे सकते हैं। ये वॉलेंटरी होता है, स्वैच्छिक होता है, अगर वो चाहें तो दे सकते हैं, ना चाहे तो ना भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है आर्टिकल आज के लिए, क्योंकि इसमें फंडामेंटल राइट्स की बात की गई है, इनमें आर्टिकल 14 की बात की गई, आर्टिकल 28 की बात की गई, स्पेशली 28 की बात की गई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और ये आपके पेपर टू के संविधान, भारतीय संविधान जो सिलेबस में है, फर्स्ट ही पॉइंट है इसमें पेपर टू के सिलेबस के, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन या भारतीय संविधान, इसका ऐतिहासिक आधार, विकास, विशेषताएं, संशोधन, महत्वपूर्ण प्रावधान, आधारभूत संरचना, संविधान के आधारभूत प्रावधानों के विकास में उच्चतम न्यायालय की भूमिका। तो आधारभूत प्रावधानों के विकास में उच्चतम न्यायालय की भूमिका तो आप जानते हैं कि टाइम टाइम पे वो एक तरह से व्याख्याएं करता है विभिन्न प्रोविजंस की कॉन्स्टिट्यूशन की। अगर कोई लॉ, कोई एक्ट और कोई भी रूल या कानून जो भी सरकारें बनाती हैं, वेदर इट इज़ सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स, तो उसका वो व्याख्या करता है। अगर उस वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है तो उन्हें रद्द भी करने की क्षमता रखता है, ठीक है। तो इसलिए ज़रूरी है ये पार्ट और इसको हम ध्यान से पढ़ेंगे। इस पर एक प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 28 के प्रावधानों की चर्चा करें। यह प्रावधान धार्मिक, यह प्रावधान यह प्रावधान धार्मिक अल्पसंख्यकों के शैक्षणिक अधिकारों पर कैसे प्रभाव डालता है? तो मैं चाहूँगा कि आप इस प्रश्न पे अपना उत्तर दें। शब्द सीमा है 200 शब्द और इसे टेलीग्राम और व्हाट्सअप चैनल जो हमारे हैं उन पे आप पोस्ट करें और हम इसको रिव्यू देंगे। ठीक है, आप, हम ये चाहेंगे कि नियमित मेंस राइटिंग करते रहें, इसी से आपको फ़ायदा मिलने वाला है। सिलेक्शन के लिए मेंस आंसर राइटिंग बहुत ज़रूरी है, अब आप इस बात का ध्यान रखें। ठीक है, कोशिश करें कि डेली कुछ ना कुछ लिखते रहें मेंस के रिगार्डिंग। ठीक है, तो हमने मूल अधिकारों की बात की, तो हम मूल अधिकारों में आपको कुछ और एडिशनल इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं जो कि हमारे सिलेबस में भी। मूल अधिकार आप जानते ही हैं, मूलतः सात प्रकार के थे। ठीक है, समता का अधिकार जिसे कि अनुच्छेद चौदह से अठारह के बीच में आप समझ सकते हैं। स्वतंत्रता का अधिकार उन्नीस सौ बाईस, उन्नीस से आर्टिकल उन्नीस से लेकर आर्टिकल बाईस तक है स्वतंत्रता का अधिकार। ठीक है, राइट ऑफ फ्रीडम। शोषण के विरुद्ध अधिकार आर्टिकल ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी फोर तक है। ठीक है, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस के बीच में, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार उनतीस से तीस के बीच में है। संपत्ति का अधिकार आर्टिकल इकतीस में था। ठीक है, लेकिन आर्टिकल इकतीस को रिपील कर दिया गया। कब रिपील किया गया? रिपील किया गया ये चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। ठीक है, चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में लाया गया था जनता पार्टी सरकार द्वारा, और इसके द्वारा, इस संशोधन के द्वारा संपत्ति का अधिकार जो है इसको फंडामेंटल राइट्स की श्रेणी से हटा दिया गया और इसे भाग, भाग बारह के अनुच्छेद तीन सौ क में डाल दिया गया। ठीक है, तो आप ये जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते हैं तो ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपके लिए। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ जिसको बोला जाता है, ये आर्टिकल बत्तीस में है। इसी के तहत पांच प्रकार की रिट जारी की जाती है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और उन रिट्स के द्वारा संवैधानिक उपचार यानी कि जो भी फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो रहा है या किसी व्यक्ति को लगता है कि उसका फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहा है, उसे छीना जा रहा है, तो वो इस आर्टिकल के तहत रिट दायर करता है। पांच तरह की रिट्स होती है, वो डिफरेंट टाइप के फंडामेंटल राइट्स के वायलेशन के लिए होती है, और उसे दायर करता है और वो सुप्रीम कोर्ट में उसको राहत दी जाती है अकॉर्डिंगली। ठीक है, एक चीज़ और है इसमें जोड़ा है हमने कि मूल अधिकार नागरिकों को कौन से प्राप्त होते हैं जो विदेशियों को प्राप्त नहीं होते हैं, और कौन कौन से दोनों को प्राप्त होते हैं, यानी कि नागरिकों को तो प्राप्त होंगे ही, विदेशियों को भी साथ में प्राप्त होंगे, लेकिन शत्रु देश के लोगों को छोड़कर। तो मूल अधिकार जो नागरिकों को प्राप्त होते हैं, विदेशियों को नहीं। आर्टिकल पंद्रह में केवल मूल, केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जाति, लिंग, जन्मस्थान या जन्मस्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध। ठीक है, आर्टिकल फिफ्टीन में डिफरेंट टाइप के जो भी विभेद हैं उनका प्रतिषेध करता है। आर्टिकल सिक्सटीन आप जानते हैं लोक नियोजन में अवसर की समता के लिए है। आर्टिकल नाइनटीन है, उसमें क्या है, ये फ्रीडम की बात करता है, किसके विचार की अभिव्यक्ति, शांतिपूर्ण सम्मेलन, निर्बाध विचरण, निवास की, संघ बनाने की। ठीक है, इसमें कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बनाने की भी बात है, जैसे कि आर्टिकल सॉरी, जिसको कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 97 में जोड़ा गया, ठीक है। कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, कोऑपरेटिव्स को बनाने के लिए भी प्रोविज़न किया गया नाइनटीन सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा, ठीक है, तो 19 में। अल्पसंख्यकों को शिक्षा एवं संस्कृति संबंधी अधिकार अनुच्छेद 29 में, ये केवल हमारे नागरिकों को प्राप्त है, यानी कि अगर कोई दूसरे देश का व्यक्ति हमारे धर्म का मतलब अल्पसंख्यक ही क्यों ना हो, धर्म से हमारे देश के बाहर का हो, तो उसको ये अधिकार नहीं मिलेंगे। तो अल्पसंख्यक वो इंडियन सिटीजन होगा, तो उसी को ही आर्टिकल 29 के आधार पे दिया जाएगा, ठीक है, उसका फंडामेंटल राइट होगा। अल्पसंख्यकों को धर्म के प्रसार हेतु शिक्षण संस्थानों की स्थापना का अधिकार भी केवल नागरिकों को ही मिलता है, ठीक है। अब नागरिकों एवं विदेशियों को प्राप्त, दोनों को प्राप्त अधिकार हैं आर्टिकल fourteen, article twenty, article twenty one, twenty one A, article बाईस और आर्टिकल 23, ठीक है, ये दोनों को प्राप्त है। यानी कि हम किसी के साथ विधि के समक्ष समता रखेंगे, वो नागरिक हो या विदेशी हो, ठीक है। अपराधों के लिए दोष सिद्धि के लिए संरक्षण हम सभी को प्राप्त कराएंगे, वो नागरिक हो चाहे किसी अन्य देश का नागरिक हो ही क्यों ना हो, ठीक है। आर्टिकल 21 के हिसाब से लाइफ और लिबर्टी की जो भी फंडामेंटल राइट्स हैं हम सबको प्रोवाइड कराएंगे, whether whether he or she is a citizen of India or not, ठीक है, बट वो शत्रु देश का ना हो। प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार सभी को दिया जाएगा। कुल माम, कुछ मामलों में हिरासत एवं नज़रबंदी से संरक्षण भी सभी को दिया जाएगा। बलाश्रम एवं अवैध व्यापार के विरुद्ध प्रतिषेध जो है वो सभी को प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है, वो नागरिक हो चाहे विदेशी हो, ठीक है। अब यहाँ पे हमने बताया कि समता के अधिकार में क्या-क्या शामिल है, स्वतंत्रता के अधिकार में क्या-क्या शामिल है। समता के अधिकार में आप जानते हैं 14, 15, 16, 17, 18 आता है। 14 में विधि के समक्ष समता, ठीक है। 15 में मूल वंश, धर्म, लिंग, जाति के आधार पर कोई विभेद नहीं किया जाएगा, उसका प्रतिषेध किया जाएगा, किसी भी विभेद का प्रतिषेध किया जाएगा। और 16 में लोक नियोजन, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की बात की गई है कि उसमें अवसर की समता होगी, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट सबके लिए समान रूप से संरक्षित होगा, ठीक है, सब की समान भागीदारी होगी, सब समान रूप से, ठीक है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। अस्पृश्यता का अंत और इस ऐसे आचरण की निषेध को निषिद्ध करना आर्टिकल 17 में लिखा गया है, ठीक है। अनटचेबिलिटी के एबॉलिशन के लिए प्रावधान है आर्टिकल 17 में। सेना या विद्या संबंधी सम्मान के सिवाय सभी उपाधियों पर रोक लगा दी गई, यह आर्टिकल 18 में हुआ, ठीक है। स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया 19 से 22 के बीच में, ठीक है। छात्रों के छह छह अधिकारों की, सॉरी माफ़ कीजिएगा, छह अधिकारों की सुरक्षा, वाक्य में अभिवृत्ति, अभिव्यक्ति, सम्मेलन, संघ, संचरण, निवास, वृत्ति आदि के संबंध में ये स्वतंत्रता का अधिकार है, ठीक है। 19 में, 20 में भी स्वतंत्रता का अधिकार है। अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण दिया जाता है, ठीक है। इसमें तीन तरह के प्रोविजन है। सी में क्या है, प्राण एवं दैविक दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण आर्टिकल 21 में है। प्रारंभिक शिक्षा का अधिकार ये आर्टिकल 21 ए में है, यहाँ पे लिखा नहीं है लेकिन आर्टिकल 21 ए होगा। कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण 22 में। इसी तरह से आप शोषण के विरुद्ध अधिकार भारत धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार और सामुदायिक उपचारों का अधिकार। आप यहाँ से नोट कर सकते हैं। ये पूरी फाइल का आप पीडीएफ सॉरी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हालांकि लक्ष्मीकांत बुक में भी दिया गया है, तो आप कहीं से भी चाहें तो ले सकते हैं, ठीक है। ये आगे बताया गया कि किन किन चीज़ों में दोनों को प्राप्त होता है, तो चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस ये सारे मिलते हैं। आप बस ये याद रखिए कि पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस ये केवल नागरिकों को मिल, मिलते हैं, ठीक है। और बाकी जितने भी हैं फंडामेंटल राइट्स वो दोनों को मिलते हैं। अब यहाँ पे हमने प्रस्तावना भी रखी है। प्रस्तावना का जिक्र हम इसलिए करना चाहते हैं कि जो धर्मनिरपेक्षता की बात की गई थी, जो हमने अभी INDIAN EXPRESS का आर्टिकल पढ़ा जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने स्टे दिया हाई कोर्ट के ऑर्डर को, तो वो हमारा धर्मनिरपेक्षता हमारे संविधान का भाग है, हमारी प्रस्तावना में भी उल्लिखित है, ठीक है। और आर्टिकल पच्चीस से लेकर अट्ठाईस तक भी उसका एक तरह से वो हमारे प्रस्ताव मतलब हमारे फंडामेंटल राइट्स का भी भाग है, और एक तरह से अन्य भी प्रोविजंस में सेकुलरिज्म की बात की गई है, ठीक है। कहीं कहीं इम्प्लिसिटली है, कहीं कहीं एक्सप्लिसिटली है। तो इसको हम ध्यान में रखते हुए इस चीज़ को आगे बढ़ेंगे कि हम धर्म विश्वास और तमाम चीज़ों में धर्मनिरपेक्षता का पालन करते हैं। हम एक सेकुलर कंट्री हैं, ठीक है, जिसको कि आर्टिकल माफ़ कीजिएगा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बयालीस के तहत इसमें शामिल किया गया था इस शब्द को, सेकुलरिज्म को। धर्मनिरपेक्षता को कहीं कहीं पंथ निरपेक्षता भी कहते हैं, ठीक है। तो आप जो भी अनुवाद करना चाहें इसका ले सकते हैं। तो ये आर्टिकल आपके लिए इसलिए इंपॉर्टेंट था। अब हमने कल आपको पढ़ाया था एक, कल हमने डिस्कस किया था आपसे बेंगलुरु में इसमें उत्पन्न हुए वाटर क्राइसिस के बारे में। तो आज कल हमने ये आर्टिकल लिया था the Hindu से, और आज वैसे ही कुछ इसमें आर्टिकल में दिया गया है INDIAN EXPRESS में, लेकिन इसमें कंपेयर किया गया है बेंगलुरु और केप टाउन के वाटर क्राइसिस को। बेंगलुरु का जो वाटर क्राइसिस है वो कुछ न कुछ समानता रखता है केप टाउन के वाटर क्राइसिस से, जो कि दो हज़ार पंद्रह से अठारह के बीच में हुआ था। वहाँ भी वाटर की काफ़ी स्कार्सिटी हो गई थी, कमी हो गई थी, जिससे कि करीब तीन सालों तक वहाँ पे जनजीवन बड़ा ही प्रभावित रहा जल की कमी से, ठीक है। और दोनों में जो एक मेन कॉमन फैक्टर आता है सिटीज़ में, जो कि बेंगलुरु भी आज फेस कर रहा है आज के डेट में, पहली बात यह कि अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन है वहाँ पे दोनों जगह पे। यही हाल हाल केप टाउन में भी था। रैपिडली ग्रोथ हुई पॉपुलेशन की, रैपिडली वो लोग एरियाज एक्वायर करते गए, जो भी ग्रीन कवर था उसको ख़त्म करते गए, कंक्रीटाइजेशन होता रहा, ठीक है, कंक्रीट का जंगल बन गया। और यही चीज़ बेंगलोर में भी हो रहा है, ठीक है। डेवलपमेंट के नाम पे क्या हो रहा है? डेवलपमेंट के नाम पे रिहायशी इलाके बढ़ाए जा रहे हैं, बिल्डिंग, पार्क्स, ठीक है। और इसमें होता क्या है? इसमें होता है ग्रीन कवर हटता है, पेड़ काटे जाते हैं, और जो भी वाटर बॉडीज़ होती हैं उनको पाट के सपाट करके वहाँ पे इमारतें तैयार करना, ठीक है, आईटी पार्क्स बनाना, ये सारी चीज़ें होने से जल का संकट इसलिए उभर के आता है क्योंकि एक तो हमारे कंक्रीट के पूरे शहर बस गए, ऊपर से जो भी वाटर बॉडीज़ थी उनको ख़त्म कर दिया गया। इसमें एक चीज़ जो जिक्र की गई है वो ये बताया गया है कि कल भी हमने इसका जिक्र किया था कि चौदह सौ के करीब सन अठारह सौ में छोटे छोटे वाटर बॉडीज़ थे यहाँ पे, ठीक है, लेकिन आज की डेट में वो एक सौ नब्बे के आसपास रह गए हैं, जो कि पहले चौदह सौ के आसपास थी वाटर बॉडीज़, वो एक सौ नब्बे के करीब हो गई। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सारी डिटेल दिए हुए हैं। बेंगलुरु में जो एक डैम है के आर एस डैम करके है, वो अट्ठाईस परसेंट ही अपनी कैपेसिटी का भरा हुआ है और वो कंपेयर किया गया है केप टाउन के एक डैम से, जो कि जब वहाँ पे स्कारसिटी हुई थी वाटर की तो ग्यारह परसेंट ही भरा हुआ था। एक तो इससे दो चीज़ें हैं, एक तो बारिश कम होना, दोनों जो क्षेत्र थे बारिश कम होने से प्रभावित थे, बेंगलोर भी था, उसी प्रकार केप टाउन में भी उस टाइम पे बारिश का थोड़ा सा प्रॉब्लम चल रहा था, ठीक है। तो एक तो वाटर क्राइसिस होता है, एक मैन मेड, एक होता है इन्वायरमेंटल, ठीक है, पर्यावरणीय जो होता है, क्लाइमेटिक जो होता है। क्लाइमेटिक में क्या होगा, बारिश ना होना, ठीक है, और ज़्यादा सूखा पड़ना, एल नीनो का प्रभाव हो जाना, ठीक है। और मैन मेड तो आप जानते हैं कि अनप्लान्ड आपका हो रहा है अर्बनाइजेशन, ठीक है, और वाटर बॉडीज़ के रख रखाव पे कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ काटे जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें इसमें डिस्कस की गई हैं। ये आर्टिकल कल से संबंधित था, इसलिए मैंने आज इसका जिक्र कर दिया कि वाटर क्राइसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेंस का, और इन्वायरमेंट से रिलेटेड है और अर्बनाइजेशन से भी रिलेटेड है, ठीक है। शहरीकरण ये आपके मेंस के UPPCS के पहले पेपर में आता है, ठीक है, और एनवायरनमेंट से रिलेटेड जो भी इश्यूज़ हैं वो आपके थर्ड पेपर में आते हैं, ठीक है। डिजास्टर मैनेजमेंट भी थर्ड पेपर में आता है, तो इसके रिगार्डिंग भी आपकी ये केस स्टडी हो सकती है बेंगलुरु और केप टाउन की, ठीक है। तो आप इसको ध्यान में रखिएगा और कोशिश करिएगा कि इसको अपने एक तरह से एग्जाम्पल में के तौर पे रख सकें, ठीक है। कल का जो आर्टिकल था मैंने जिक्र किया था, वही चीज़ मैंने आज इस इसको डाल दिया। कटिंग ये the Hindu की है, कटिंग कल की, तो आप देख सकते हैं कि दोनों सेम ही लगभग आर्टिकल हैं, बट थोड़ा सा डिफरेंस है। पहले वाले में, आज वाले में जो है केप टाउन से उसका कंपैरिजन करके सारी स्थितियों को बताया गया है कि किस तरह से वाटर क्राइसिस हो रहा है। कल हमने इस पर डिस्कस किया था, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है डिस्कस करना, आप पिछले वाला वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। एक आज इंपॉर्टेंट न्यूज है कि आरबीआई ने, आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी होती है, जिसको कि 2016 में स्थापित किया गया था, आर्टिकल आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस में अमेंडमेंट करके, तो एमपीसी कमेटी छः सदस्यीय होती है, ठीक है। तीन उसमें एक तो होता है आरबीआई का गवर्नर एक्स ऑफिशियो, एक डिप्टी चेयरमैन होता है, ठीक है, डिप्टी गवर्नर ऑफ आरबीआई होता है एक सदस्य, और एक सदस्य होता है आपका केंद्रीय बोर्ड नामित करता है, कोई बैंक अधिकारी होता है, किसी बैंक का एक अधिकारी होता है, ठीक है। और तीन नियुक्तियाँ केंद्र सरकार के द्वारा की जाती हैं, ठीक है। वो ऐसे व्यक्ति होते हैं जिनको इकोनॉमिक, फाइनेंस, ठीक है, और इस तरह की चीज़ों, मौद्रिक नीति, इन सब चीज़ों का ज्ञान और अनुभव होता है, ठीक है। ईमानदार और प्रतिष्ठित व्यक्ति हो, ये तो पहली इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई जो कि ज़रूरी है। अब ये आर्टिकल क्या कहता है? ये आर्टिकल बताता है कि आरबीआई ने रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है। आरबीआई की जो एमपीसी की कमेटी थी उसने सुझाव दिया कि रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं होगा और आरबीआई ने उसको लागू किया कि एम की रेपो रेट इस बार कोई बदलाव नहीं किया जाएगा, वो सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट ही रहेगा। The repo rate remains at six point five percent, ठीक है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेसी कमेटी का ये इसमें सुझाव था, ठीक है। और एमपीसी में बता दें कि वोट होता है, वोट होता है उसी के बाद पॉलिसी रेट डिसाइड होते हैं, ठीक है। तो अप्रैल में ये जो होना था, हर तिमाही पे बैठती है ये कमेटी, तो उसमें ये जो डिस्कस हुआ है कि रेपो रेट को हमको घटाना नहीं है, ना तो बढ़ाना है। स्पेशली यह घटाने की बड़ी मांग चल रही थी, ठीक है। रेपो रेट घटता है तो बैंक के पास लिक्विडिटी ज़्यादा रहती है, फिर वो ज़्यादा अपना इन्वेस्ट कर सकते हैं, ज़्यादा वो फिर अपना लोन दे सकते हैं, ठीक है। तो लिक्विडिटी लिक्विडिटी ज़्यादा होने से बैंक को अपना काम करने में आसानी होती है और बैंक ये हमेशा चाहते हैं कि थोड़ा लिक्विड उनके पास रहे, मतलब जो भी आपकी लिक्विडिटी है वो बनी रहे बैंक के साथ, ठीक है। तो इसमें दो तीन चीज़ें की गई है। की पॉइंट्स क्या है? आरबीआई ये मान के चल रहा है कि फूड इन्फ्लेशन आगे के भविष्य में भी और बढ़ सकता है, ठीक है। तो अगर फूड इन्फ्लेशन बढ़ता है और इधर हम रेपो रेट कट कर देते हैं तो इन्फ्लेशन हमारा बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा, ठीक है। हालांकि फूड इन्फ्लेशन इस साल घटा था, मतलब ओवरऑल इन्फ्लेशन घटा था, बट फूड इन्फ्लेशन अभी भी बढ़ा हुआ है। तो आरबीआई को ये शंका है, तो उन्होंने क्या बोला है कि it might derail the path of disinflation and the policy must remain actively dis disinflationary to ensure anchoring of inflation expectation. वो मान के चले कि डिसइन्फ्लेशन की एक कंडीशन रहेगी, but food inflation has continue to inch upwards. Food inflation बढ़ा हुआ है तो उसके रिगार्डिंग हमको यहाँ पे रेपो रेट को घटाना नहीं चाहिए, स्पेशली यही मानना है। इसमें एक और चीज़ है कि US National Oceanic and Atmospheric Administration expect कर रहा है कि इस बार लानीना की कंडीशन डेवलप होगी, ठीक है, which bode well for the south east monsoon. तो आप जानते हैं कि लानीना की जब कंडीशन होती है तो वेस्ट पैसिफिक में जो वाटर है वो ठंडा होता है, ठीक है। पानी लानीना के प्रभाव से जो सतही जो जल है जो वेस्ट पैसिफिक में वो ठंडा होता है, उसके ठंडा होने से रिवर्स ऑस्किलेशन होता है, यानी कि जो स्थिति एल नीनो में होती है उसकी उल्टी स्थिति हो जाती है लानीना में। अगर एल नीनो में के प्रभाव से भारतीय उपमहाद्वीप में सूखे की स्थिति होती है तो लानीना के प्रभाव से भारतीय उपमहाद्वीप में बारिश की स्थिति होती है, ज़्यादा बारिश की स्थिति हो जाती है, यानी कि सारी चीज़ें उलट जाती हैं। तो ये माना जा रहा है कि मे बी मानसून इस बार अच्छा रहेगा लानीना के प्रभाव से, ठीक है। तो अगर ऐसा होता है तो फूड इन्फ्लेशन भी घटेगा, क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्रोडक्शन बढ़ेगा तो चीज़ें सस्ती होंगी, ठीक है। आरबीआई हालांकि ये भी मान के चल रहा है, बट दो तीन महीने में क्या होगा इस चीज़ को लेकर थोड़ा सा आरबीआई इस कोशिश में है कि ज़्यादा रिस्क न लिया जाए और फिर फूड इन्फ्लेशन बढ़ने की अगर स्थिति होगी तो ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, इसीलिए उन्होंने रे-, रेपो रेट को कट कर दिया है, ठीक है। रेपो रेट क्या होता है आप जान लीजिए, वह ब्याज दर जिस पर बैंक, रिजर्व बैंक तरलता समायोजन सुविधा, लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी इसको बोलते हैं, एल ए एफ, ठीक है। क्या होता है L A F, liquidity adjustment, adjustment facility, ठीक है। तो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट के तहत जो भी लिक्विडिटी का ट्रांसफ़र होता है बैंक से या फिर रिजर्व बैंक से, ठीक है, वाइज आवर्स, तो उसको ट्रांसफ़र कर किया जाता है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के तहत बोलते हैं, ठीक है। तो ये परिभाषा फिर से देख ले कि वह ब्याज दर जिस पर रिजर्व बैंक तरलता समायोजन सुविधा यानी कि लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के तहत सरकार और अन्य अनुमोदित प्रतिभूतियों के संपार्श्विक के खिलाफ या उसके बदले बैंकों को ओवरनाइट तरलता प्रदान करता है, ठीक है। हमको लिक्विडिटी कई बार ज़रूरत होती है लॉन्ग टर्म के लिए, कभी-कभी हमको ओवरनाइट चाहिए होती है, ठीक है। बैंक्स अपने अकाउंट को एडजस्ट करने के लिए, मेंटेन करने के लिए कई बार ओवरनाइट लिक्विडिटी के लिए डिमांड करते हैं, ठीक है। तो इस ओवरलाइट ओवरनाइट लिक्विडिटी यानी कि पैसे को लेकर अगर उनको ज़रूरत होती है तो वो आरबीआई से पैसा मांगते हैं, ठीक है। आरबीआई उनको किस रेट पे पैसा देती है, वो होता है रेपो रेट, ठीक है। तो रेपो रेट के अकॉर्डिंग जितना रेट होता है उतना वो उनसे इंटरेस्ट लेते हैं और उस पर वो पैसा देते हैं ओवरनाइट, किसको, बैंक्स को, यानी कि जितने भी पब्लिक सेक्टर के बैंक हैं, ठीक है, वो सारे बैंक रेपो रेट के अकॉर्डिंग पैसा ओवरनाइट अपने काम के लिए लेते हैं, किससे, आरबीआई से, ठीक है। तो रेपो रेट ही है। रिवर्स रेपो रेट इसका उल्टा हो जाता है, ठीक है। आरबीआई जो ज़्यादा लिक्विडिटी होती है मार्केट में उसको स्क्वीज करने के लिए, उसको एब्जॉर्ब करने के लिए, ठीक है, जिस रेट पर बैंक से लिक्विडिटी यानी कि पैसा उधार लेती है या अपने पास रखने के लिए, एब्जॉर्ब करने के लिए लेती है, उस रेट को रिवर्स रेपो रेट कहते हैं, ठीक है। यानी कि जब आरबीआई बैंकों से पैसा ले, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, रिवर्स रेपो रेट। लेकिन जब बैंक्स आरबीआई से पैसा ले, लिक्विडिटी ले, ठीक है, फॉर द ओवरनाइट एक्सचेंज और फॉर द ओवरनाइट डिमांड, तो उसको हम बोलेंगे रेपो रेट, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी आशा करते हैं। और मौद्रिक नीति समिति के बारे में हमने बात की थी, इसकी इसका बनाया गया था, इसकी उत्पत्ति है, इसको बनाया गया था, कब बनाया गया था, दो हज़ार सोलह में बनाया गया था। और अमेंडमेंट किया गया था किसमें, अमेंडमेंट किया गया था आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस में, ठीक है, की धारा पैंतालीस जेड बी में।
ये अमेंडमेंट किया था तो फिर ये बना तो छः सदस्यीय समिति है, इसके बारे में मैंने पहले बता दिया। और इस समिति का जो निर्णय होता है बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो आरबीआई पे बाध्यकारी होता है, ठीक है। इस कमेटी का जो भी कमेटी का जो निर्णय होगा पॉलिसी रेट के रिगार्डिंग कि हमारा रेपो रेट क्या होगा, <clears throat> रिवर्स रेपो रेट क्या होगा, एमएसएफ क्या होगा, ठीक है। तो जो भी पॉलिसी रेट होगी, बैंक रेट क्या होगा, तो उसके रिगार्डिंग जो भी डिसीजन होते हैं एमपीसी की, वो बाध्यकारी होते हैं किस पर, रिजर्व बैंक पे। फिर वही निर्णय रिजर्व बैंक देता है जो एमपीसी में डिसाइड होता है, और इसकी शुरुआत हुई है 2016 से। ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है आपके लिए पेपर थर्ड के लिए, जिसमें इकोनॉमिक इकोनॉमिक्स है, ठीक है। और एक हमने अभी इसी में लानीना का जिक्र किया था, जिसको कि आप पेपर वन के भूगोल, विश्व के भूगोल से जोड़ के देख सकते हैं, ठीक है। ये सारी बातें, ये तीन आर्टिकल करीब हमने डिस्कस किया। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में ज़रूर बताइएगा, और जो प्रश्न हमने दिया था आर्टिकल 28 के रिगार्डिंग, उसका उत्तर लिखने का प्रयास करिएगा। वीडियो कैसा लगा इसके बारे में अपनी प्रतिक्रिया दीजिए, ठीक है। धन्यवाद।